हेलो स्टूडेंट्स, तो इस वीडियो के अंदर जो हमें डिस्कस करना है वो Renewal वाले बच्चों के लिए, जो वहाँ से जो ये बच्चे फॉर्म फिल करते हैं और सेव करते हैं और सेव करने के बाद एक चेक करने के लिए प्रिंट डाउनलोड करते हैं, तो उस प्रिंट के अंदर सारी चीज़ें होती हैं कि जो जो आपने उसमें फिल किया है वो सब डिटेल उसमें होती है और उसको एक बार चेक करना होता है। तो जब प्रिंट वहाँ से डाउनलोड होगा तो उस प्रिंट को मैं आप, आप लोगों के साथ Renewal वाले जो बच्चों का प्रिंट है वो जो डाउनलोड होगा उसको मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ और उसको आपस में भी आप क्रॉस चेक वहाँ पर कर सकते हैं कि कहाँ पर अगर कुछ प्रॉब्लम है तो फिर से आप उसको एडिट कर सकते हैं। एक बार फाइनल सबमिट अगर वो हो गया तो फिर उसको आप वहाँ से चेक नहीं कर सकते हैं। तो कोशिश करें कि आपस में पहले क्रॉस चेक करें, अपने कॉलेज में डिस्कस कर लें अगर कोई भी प्रॉब्लम आती है, और पूरा कंफर्म होने के बाद ही उसको आप फाइनल सबमिट वहाँ पर करें। तो एक पीडीएफ है जो सेकेंड ईयर वाले बच्चे का है, तो वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस कर रहा हूँ। सेम थर्ड ईयर वाले बच्चों के लिए होगा जो Renewal वाले बच्चे हैं। तो डाउनलोडेड जो प्रिंट है वो कैसा होगा, कैसा उसमें डिटेल शो होंगी, वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करता हूँ। चलिए डिस्कस करते हैं पॉइंट वाइज, एक एक पॉइंट इसको हम डिस्कस करेंगे। Renewal वाले स्टूडेंट्स अपना फॉर्म को सेव करके चेक करने के लिए प्रिंट वे निकाल सकते हैं और प्रिंट निकालने के बाद उसको देख लें कि सभी चीज़ें जो भी आपके द्वारा उसमें एडिट की गई हैं या पहले से जो भी हैं वो सब ठीक हैं। जो एडिट हो सकती हैं वो एडिट कर लें, और कहीं अगर कुछ चीज़ें ऐसी हैं जहाँ पर करेक्शन नहीं हो सकता वहाँ तो कुछ नहीं किया जा सकता, वे तो एज it is रहेंगी ही। और साथ ही ये एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं यहाँ पर एक फॉर्म डिस्कस कर देता हूँ जो Renewal वाले बच्चों के लिए है, जो भी सेकंड ईयर थर्ड ईयर के स्टूडेंट है Polytechnic Diploma के अंदर, मैं खासकर उन्हीं के लिए अभी डिस्कस कर रहा हूँ। तो जो Renewal है उसके बाद जो आप एडिट करके सेव करके प्रिंट निकालते हैं ये उसके बाद का है। इसके ऊपर लिखा हुआ भी है, यह प्रिंट शिक्षण संस्था में जमा करने हेतु मान्य नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, अभी आपने फाइनल सबमिट नहीं किया है, केवल उसको फॉर्म को फिल करके करेक्शन जो होते हैं वो किए कर लिया आपने, केवल उसको अभी सेव किया, फाइनल सबमिट नहीं किया। जब आप फाइनल सबमिट करेंगे तो यहाँ पर शिक्षण संस्थान में जमा करने हेतु वो प्रिंट लिखा कराएगा और उसके साथ आप लोग सभी आपके जो भी समस्त डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप उसमें लगाकर वहाँ पर उसको सबमिट करेंगे। जैसे जाति प्रमाण पत्र है, आय प्रमाण पत्र है, निवास है, और आपके जो शैक्षणिक शैक्षणिक प्रमाण पत्र हैं, तो जितने भी डॉक्यूमेंट इसके अंदर लगने होंगे वो सब आपको इसमें लगा करके दो सेट में आपको वहाँ पर जमा करने होते हैं। और साथ ही पूरे फॉर्म का डॉक्यूमेंट के साथ जो भी फॉर्म होते हैं उसका एक पीडीएफ वहाँ पर बनानी पड़ती है और उस पीडीएफ को फॉर्म के साथ अपने कॉलेज में जमा करना है। तो मैं जो प्रिंट निकलेगा उसमें एक एक चीज़ मैं डिस्कस कर लेता हूँ कि उसमें क्या क्या कॉलम आएंगे। तो पहला होगा, यहाँ पर देख रहे हैं हम जो जनपद का नाम, यहाँ पर आपका जो भी जिला होगा वो यहाँ पर लिख दिया जाएगा। जैसे किसी का जिला हापुड़ है या गाजियाबाद है या कुछ है तो वहाँ पर ये आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर उस शिक्षण संस्थान का नाम भी आएगा, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक जो भी है, हापुड़ है, जो भी है, जिसका जो भी है। ये एक जनरल वीडियो है सभी के लिए, जो अलग अलग कॉलेज में अगर कोई और भी देख देख रहे हैं तो उसके लिए भी है ये। तो यहाँ पर अगर कोई हापुड़ कॉलेज का है या कोई और है तो वहाँ पर ये इस तरह से चेंज कर सकते हैं। तो रजिस्ट्रेशन संख्या यहाँ पर लिखी होगी आपकी, जो भी आपकी रजिस्ट्रेशन संख्या वो यहाँ पर आएगी। इसके बाद जो आपका नाम है, यहाँ पर आपका नाम आएगा, बिल्कुल उसको चेक कर लीजिएगा हाई स्कूल के नाम से ही है। और नाम का परिवर्तन, नाम यदि हो तो ऐसा कुछ अगर है तो नहीं होगा, तो पति या पति, पिता या पति का नाम, जो फादर्स नेम है वो यहाँ पर आ जाएगा। माता का नाम यहाँ पर आएगा। धर्म जो भी आपके हिंदू, मुस्लिम या माइनॉरिटी हैं वो अपना उसमें लिखेंगे। उपजाति वर्ग, अन्य पिछड़ा वर्ग, ये उसको छोड़कर जो भी है यहाँ पर वर्ग जाति यहाँ पर लिखेंगे। जन्मतिथि यहाँ पर लिखी आएगी, उसको चेक कर लेंगे। मेल या फीमेल यहाँ पर होगा, सही होना चाहिए। जो मोबाइल नंबर है उसको चेक कर लीजिए कि यहाँ पर सही डला है। और यहाँ पर ईमेल आईडी आपकी रहेगी, ईमेल आईडी यहाँ पर सही होनी चाहिए। जो भी आपका हाई स्कूल का बोर्ड है, यूपी बोर्ड है, सीबीएसई बोर्ड है, आईसीएसई बोर्ड है, वो यहाँ पर आएगा। और उत्तीर्ण होने का वर्ष क्या है वो यहाँ आएगा। और यहाँ पर आपकी एक फ़ोटो भी यहाँ से साथ में आएगी। तो हाई स्कूल उत्तीर्ण करने का जो वर्ष है आप यहाँ पर उसको चेक करेंगे। और इसके बाद यहाँ पर देखेंगे कि हाई स्कूल बोर्ड हो गया। तो इसके बाद यहाँ पर हाई स्कूल बोर्ड का जो रोल नंबर है वो यहाँ पर आएगा। कुछ बच्चे क्या करते हैं कि जीरो लगा के हाई स्कूल को दोबारा रजिस्ट्रेशन करते हैं, ऐसा मत करना। केवल हाई स्कूल का रोल नंबर जो भी है वही रखना, नहीं तो scholarship कैंसिल होने के चांस, रिजेक्ट हो जाएगा फॉर्म। तो ऐसा नहीं करना है। संस्था का नाम पता, जहाँ से हाई स्कूल उत्तीर्ण की है, जहाँ से हाई स्कूल किया है वहाँ से इसका कॉलेज का नाम पता इसमें होना चाहिए। और यहाँ पर आगे जो भी आपकी शैक्षणिक विवरण है वो यहाँ पर आ जाएगा कि जो भी वर्तमान में आप पढ़ाई कर रहे हैं वो यहाँ पर आएगा। जैसे कि पाठ्यक्रम का नाम क्या है, तो डिप्लोमा इंजीनियरिंग थ्री वर्ष, तो डिप्लोमा वाले, मैं खास कर ये वीडियो डिप्लोमा के वाले बच्चों के लिए है, तो इस तरह से आप उसमें वहाँ पर ये फिल कर सकते हैं। इसके बाद पाठ्यक्रम का ब्रांच, जो भी आपकी ब्रांच है वहाँ सेलेक्ट कर सकते हैं, उसमें प्रिंट होकर भी आएगा डिप्लोमा इन इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। यहाँ पर कुछ बच्चों का यहाँ पर क्या देखते हैं कि डिप्लोमा इंजीनियरिंग यहाँ के लिखा नहीं आता है, वहाँ पर सेलेक्ट तो करते हैं लेकिन जब प्रिंट लेते हैं तो वो यहाँ नहीं आता है। इसकी कोई प्रॉब्लम नहीं है, इससे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वहाँ पर सेलेक्ट जरूर करना है। पाठ्यक्रम का प्रकार है जो रेगुलर है वो नियमित यहाँ पर लिखेंगे, सभी को नियमित यहाँ पर आएगा। कक्ष का वर्ष एवं अवधि, ये two and three, two and three का मतलब है यहाँ पर ये सेकंड ईयर है और तीन साल का एक कोर्स है। जो थर्ड ईयर वाले बच्चे होंगे वो थ्री थ्री यहाँ पर लिख के आता है, तो वो ध्यान रखना है। तो प्रवेश लेटरल एंट्री के आधार पर है, अगर कुछ बच्चे लेटरल एंट्री के आधार पर होते हैं तो वहाँ पर यस करेंगे, और जो लेटरल एंट्री के आधार पर नहीं है वो नो लिखेंगे।
आवासीय दिवा छात्र जो हॉस्टल में हैं वो दिवा छात्र नहीं लिखेंगे, जो दिवा छात्र मतलब जो हॉस्टल में नहीं रहते हैं, आवासीय जो हॉस्टल में रहते हैं वो लिखेंगे। लेकिन यहाँ पर सभी बच्चों को अपने बताया कि दिवा छात्र ही लिखें, अभी हॉस्टल शायद किसी को नहीं मिल रहा होगा, तो क्योंकि सेकंड ईयर थर्ड ईयर वालों को भी हॉस्टल नहीं मिल पाता है, फर्स्ट ईयर वालों के लिए ही वहाँ पर हम देखते हैं कि मिलता है। तो पाठ्यक्रम के प्रथम वर्ष में प्रवेश की तिथि, जो भी आपने फर्स्ट ईयर में एडमिशन लिया है उसमें एडमिशन की डेट डालेंगे, और एडमिशन की डेट वही मानते हैं जब फीस जमा कर लेते हैं वो डेट। वर्तमान पाठ्यक्रम के वर्तमान सत्र में प्रवेश तिथि जो अभी कर रहे हैं उसकी प्रवेश तिथि क्या है वो फीस स्लिप जो भी होगी उस पर आप डेट देख लेंगे। एफिलेटेड एजेंसी में पंजीकृत संख्या, एनरोलमेंट नंबर यहाँ पर फिल करेंगे अपना पिछले साल का, और विश्वविद्यालय बोर्ड एफिलेटेड एजेंसी का नाम, यूपी बोर्ड टेक्निकल एजुकेशन, ये Polytechnic वालों को सबको लिखना है। और व्यावसायिक पाठ्यक्रम में प्रवेश कक्षा ट्वेल्व बारह के अंकों या मेरिट के आधार पर हुआ है, नहीं, यहाँ तो प्रवेश परीक्षा काउंसलिंग जो भी हमारी J E E C U P के माध्यम से ही एडमिशन यहाँ पर होता है। और इसके बाद यहाँ पर ये मैंने कुछ चीज़ें डार्क कर दी हैं, किसी की पर्सनल कुछ चीज़ें यहाँ पर शेयर ना हो इसलिए मैंने यहाँ पर वो डार्क कर दिया है। उसके बाद पाठ्यक्रम की पात्रता जो भी हाई स्कूल होती है ये आपको उसमें लिख देंगे, क्योंकि जिसने हाई स्कूल के, क्योंकि ए ग्रुप वाले हाई स्कूल के बेस पे लेते हैं और जो लेटरल वाले आते हैं वो इंटर के बेस पे या आईटीआई के बेस पे एडमिशन वहाँ पर ले आते हैं, तो उनके लिए ये है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ये हाई स्कूल हो गया, और इसके बाद तेरह जो पॉइंट है, क्या वर्तमान पाठ्यक्रम में प्रवेश जेईसी नीट इनके माध्यम से हुआ है, तो जेईसी के माध्यम Polytechnic के लिए तो जेईसी के माध्यम से हुआ है तो यस लिखेंगे, क्योंकि प्रवेश तो इसी के माध्यम से हो रहा है। प्रवेश परीक्षा प्रकार, परीक्षा प्रकार हो गया J E E C U P joint entrance examination ये वाला। प्रवेश परीक्षा में प्राप्त रैंक, जो भी आपकी रैंक आई है उसको यहाँ फिल कर देंगे। प्रवेश परीक्षा में प्राप्त कट ऑफ, क्योंकि यहाँ पर कट ऑफ का नहीं जिक्र होता है, केवल रैंक के आधार पर ही एडमिशन होता है, तो इसको जीरो फिल कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। विगत वर्षों में शैक्षिक योग्यता, जो भी विगत वर्षों में आपने शैक्षिक योग्यता है उसको सारी यहाँ पर भरें, हाई स्कूल इंटर जो भी है, तो अपना यहाँ पर वो चेक कर लें। यहाँ पर आप अपना उत्तीर्ण करने का वर्ष लिखेंगे, पूर्णांक लिखेंगे, किसी की इंटर है या बीएससी है, बीए, सब इसमें भर, सब इसमें भरना होता है। तो इसके बाद यहाँ पर जो भी आगे का पॉइंट है वो ये है, निजी विवरण, उपजाति, अब यहाँ पर लिख देंगे अपनी जो भी है जाति, आवासीय पता, अपना घर का पूरा एड्रेस इसमें लिखेंगे, पत्र व्यवहार का अगर सेम है तो पूरा यहाँ पर एड्रेस लिख दिया, लिख कर आएगा। और यदि विकलांगता है तो यहाँ पर लिखेंगे कितनी परसेंट विकलांगता है, भत्ता कुछ रुपए में कुछ है तो वो ये हैंडीकैप्ड के लिए के बारे में ब्यौरा होता है उसको यहाँ लिख देंगे। जाति आय का विवरण जो अगले कॉलम में यहाँ पर आएगा तो वो इसमें फिल कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख रहे हैं कि जाति प्रमाण पत्र क्रमांक अपना यहाँ पर चेक कर लेंगे, वो यही होना चाहिए, क्योंकि अगर ये क्रमांक गलत हो जाता है तो फिर गड़बड़ हो सकता है, फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं अगर यहाँ पर जाति प्रमाण पत्र जो क्रमांक है वो गलत वहाँ पर होते हैं। तो जाति प्रमाण पत्र जारी करने की तिथि क्या है वो इसमें यहाँ पर डाल दें और कोशिश करें। खैर ये तो Renewal है, इसमें तो चेंज भी नहीं होगा, नए बच्चों के लिए तो फ्रेश बिल्कुल नए डॉक्यूमेंट वहाँ पर होने चाहिए। जाति प्रमाण पत्र आवेदन संख्या क्या है वो यहाँ पर फिल होती है। छात्र के परिवार की समस्त स्रोतों से आय जो भी है वो यहाँ पर इसमें आती है, और आय प्रमाण पत्र का क्रमांक और आय प्रमाण पत्र जारी होने की तिथि वो यहाँ पर आएगी। आय प्रमाण पत्र आवेदन फॉर्म संख्या वो यहाँ पर आएगा। बैंक, ये अकाउंट का विवरण है, सबसे महत्वपूर्ण है, और ये सबसे ज़रूरी है कि आप चेक कर लीजिए कि यहाँ पर आपका जो भी अकाउंट है, बैंक खाता है, वो आपका एक्टिव रहना चाहिए। ऐसा ना हो कि खाता तो खुलवा लिया लेकिन काफ़ी समय से उसको आपने यूज़ नहीं किया है, तो हो सकता है कि वो बंद हो जाए। तो उसको चेक करने चेक करते रहना और उसमें हो सके तो बीच बीच में ट्रांजैक्शन भी करते रहें जिससे वो एक्टिवेट रहे। तो यहाँ पर आपका बैंक का नाम किस वो ज़िले में है और ब्रांच का क्या नाम है और छात्र छात्रा का खाता संख्या क्या है, अकाउंट नंबर यहाँ होगा और आईएफएससी कोड यहाँ होगा और छात्र छात्रा का बैंक खाता पर अंकित नाम क्या है वो यहाँ पर होगा ये। और सारे जो भी ये खाता है और आपका आधार है वो लिंक होने चाहिए, और जो मोबाइल नंबर है वो आधार से भी और अकाउंट से भी लिंक वहाँ पर होना चाहिए, नहीं तो फिर प्रॉब्लम यहाँ पर आ जाती है। अकाउंट का बहुत बड़ा इसमें रोल होता है scholarship रुकने का, तो वो बिल्कुल सही डिटेल वहाँ पर होनी चाहिए। जो आपको शुल्क रिम्बर्समेंट होनी है, वो जो भी आपकी फीस होगी, कि किसी हो सकता है ये हर कॉलेज में थोड़ी सी अलग हो, लेकिन जो यहाँ पर हमने बताई है बच्चों को, अपने कॉलेज के बच्चों को, वो दस हज़ार एक सौ सत्तर बताई है, सभी बच्चों को ये फिल करनी है। बाकी हो सकता है और कॉलेज में थोड़ी सी ये दस बीस रुपये अलग हो, तो बाकी तो इतनी फिल करनी है। गत वर्ष का जो विवरण है इसको बहुत सही तरीके से भरना है। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि गत वर्ष का परीक्षा फल आप सब पास भरेंगे, क्योंकि पॉलिटेक्निक के बच्चे प्रमोट नहीं हुए हैं, पास हुए हैं, तो सब पास यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसमें और भी ऑप्शन आ सकते हैं कि promote with marks, promoted without marks, तो हमें हमें हमारे बच्चों को, पॉलिटेक्निक के खासकर बच्चों को पास वहाँ पर लिखना है। गत वर्ष की परीक्षा प्रणाली सेमेस्टर प्रणाली होती है, और जो भी अंक प्रणाली है वो वार्षिक एक तरीके से होती है, दोनों सेमेस्टर को जोड़ के। संस्था द्वारा अंकित पूर्णांक जो किया गया होगा ये तो एडिटेबल नहीं है, ये पहले से उसमें भर दिया जाता है। जैसे सेकंड ईयर के लिए तेरह सौ पूर्णांक है, बाकी और थर्ड ईयर के लिए हो सकता है वहाँ पर अलग हो। तो गत वर्ष का मतलब पिछले वर्ष का, जो सेकंड ईयर वाले वो फर्स्ट ईयर का रिजल्ट भरेंगे और जो थर्ड ईयर वाले वो सेकंड ईयर का रिजल्ट यहाँ पर भरेंगे। गत वर्ष का पूर्णांक ये स्टूडेंट्स द्वारा भरा जाएगा जो कि इससे मैच होता है, और गत वर्ष का प्राप्तांक जो भी पिछले ईयर में आपका टोटल सेमेस्टर, दोनों सेमेस्टर को जोड़ के अंक यहाँ पर लिखे जाएंगे। परसेंटेज उस हिसाब से यहाँ पर कैलकुलेट हो जाएगी, और शिक्षण संस्थान जो जिसमें भी एडमिशन वहाँ पर चल रहा है वो यहाँ पर लिखा जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आप अपने माता पिता के हस्ताक्षर और यहाँ पर मा, माता पिता के हस्ताक्षर, यानी माता पिता की मृत्यु की दशा में अभिभावक, तो यहाँ पर उनके साइन और यहाँ पर छात्र छात्रा के यहाँ साइन होने चाहिए। और इसके साथ इस पूरे फॉर्म को यहाँ पर ये साइन स्टूडेंट्स के यहाँ पर साइन होंगे, यहाँ पर माता पिता के साइन होंगे। तो ये जो है प्रिंट, जो भी पीडीएफ है, इसको दो सेट में प्रिंट करना है। और जब ये पूरे डॉक्यूमेंट इसके साथ लग जाए तो उसकी एक पीडीएफ बनानी है, कॉलेज में पीडीएफ उसके साथ उसको जमा करेंगे। तो ये चीज़ें इसमें थी। तो डॉक्यूमेंट आपके सारे वही होंगे जो पिछली बार आपने ज़्यादातर जमा किए हैं फर्स्ट ईयर के दौरान, और अगर कुछ है तो डिस्कस कर लीजिए, इधर उधर कुछ है। तो ये फॉर्म इस तरह से आप चेक कर सकते हैं। इसमें कहीं त्रुटि नहीं होनी चाहिए, क्योंकि ज़्यादा त्रुटि जो होती है वो आपका ये जो एजुकेशनल परीक्षा परिणाम आपने भरा है कि आपने जो भी हाई आपके जो पिछले साल के नंबर हैं वो ठीक ठाक से भरे हैं, अकाउंट नंबर आपका सही होना चाहिए। इन दो के वजह से ज़्यादा scholarship रुकती है और बाकी तो कुछ कारण नहीं होता है। तो आप लोग ये चीज़ ठीक से करें। तो I hope ये वीडियो आप सब लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। तो आगे की कुछ वीडियो में और चीज़ें डिस्कस करेंगे और आज इतना रखते हैं। Thank you.